और अब बात उस साजिश की करेंगे जो कि सरहद पार रची गई, और ना सिर्फ रची गई बल्कि उसे असल में अमली जामा पहनाने के लिए एक आतंकी को नफरत और गड़बड़ी फैलाने वाले कट्टरपंथियों से सरहद तक पार करवा दी गई। गनीमत ये रही कि वो आतंकी सरहद पर ही दबोच लिया गया, लेकिन उसके पकड़े जाने के बाद जो खुलासे सामने आए उसने हिंदुस्तान की तमाम सुरक्षा एजेंसियों को बुरी तरह से चौंका दिया। ये साफ हो गया कि किस तरह नफरत का जहर और जिहादी साजिशों को सरहद पार कराया जा रहा है और उन्हें किस तरह का खूबसूरत लालच भी दिया जा रहा है।
राजस्थान से सामने आया सनसनीखेज खुलासा। सरहद पार तक फैला नफरत के तारों का नेटवर्क। पाकिस्तान में रची गई Nupur Sharma के खिलाफ साजिश। पाकिस्तानी आतंकी के सीने से सामने आया राज। सरहद से पकड़ा गया पाकिस्तानी आतंकी Rizwan. पकड़ा गया पाकिस्तान आतंकी Rizwan. सीमा पार करते समय बीएसएफ ने पकड़ा Rizwan को। स्क्रीन पर दिख रहे इस शख्स के चेहरे की मासूमियत से धोखा मत खा जाइएगा, क्योंकि इसका अतीत और इसका वर्तमान दोनों ही इसके खौफनाक होने की गवाही दे रहे हैं। ये तो महज इत्तेफाक है कि ये पुलिस के हत्थे चढ़ गया, वरना जिस इरादे से ये हिंदुस्तान में दाखिल हुआ था, गलती से भी अगर इसने अपना मकसद पूरा कर लिया होता तो इस वक्त पूरे मुल्क में कोहराम मच गया होता। इसका नाम Rizwan है और ये पाकिस्तान से आया है। पुलिस और सुरक्षा बलों के कब्जे में होने से ये तो जाहिर हो ही जाता है कि ये कानूनी रास्ते से तो हिंदुस्तान नहीं आया। असल में इसे भारत और पाकिस्तान की सीमा से पकड़ा गया, लेकिन इसके पकड़े जाने के बाद जो खुलासा हुआ वो बेहद चौंकाने वाला है।
तहरीक लब्बैक करके एक संगठन है, पाकिस्तान प्रांत में काफ़ी एक्टिव रहता और पिछले सालों में 2020-21 में पाकिस्तान में बहुत बड़े स्तर का आंदोलन चलाया, उस संगठन से प्रभावित होना मालूम चला।
राजस्थान पुलिस और खुफिया विभाग के आला अफसरों के सामने आए रिजवान के खुलासे के मुताबिक पाकिस्तान के भीतर वहां के मौलवी साजिश रच रहे हैं और ये रिजवान उसी साजिश का एक नतीजा सबूत के तौर पर हिंदुस्तान की सुरक्षा एजेंसी के कब्जे में है।
तहरीक लब्बैक करके एक संगठन है, पाकिस्तान प्रांत में काफ़ी एक्टिव रहता और पिछले सालों में 2020-21 में पाकिस्तान में बहुत बड़े स्तर का आंदोलन चलाया। उस संगठन से प्रभावित होना मालूम चला।
ये पाकिस्तानी अपराधी है जिसने बीजेपी की पूर्व प्रवक्ता Nupur Sharma की हत्या के इरादे से ही इसने हद लांघी थी। अभी तक जो कुछ सामने आया उससे यही पता चलता है कि मजहब के नाम पर रची गई इस साजिश को कितने शातिर तरीके से रचा गया था। पकड़े गए इस पाकिस्तानी आतंकी से पूछताछ के दौरान जब भी कोई सवाल पूछा जाता तो ये कुरान की आयतें बुदबुदाने लगता है।
इसने ये बताया कि जो खादिम हुसैन रिजवी है वो काफी उनकी विचारधारा से ये प्रभावित था और इस वजह से ये मतलब उनके भाषण वगैरह सुनता रहता है इंटरनेट और टीवी पे जब आते हैं, और वो जब कोई प्रोटेस्ट मार्च या कोई सभा करते हैं तो ये उसमें शामिल होता है। ये अभी तक एस्टेब्लिश नहीं हो पाया है कि ये उसका कोई एक्टिव मेंबर या पदाधिकारी है, इस तरह की कोई बात सामने नहीं आई है। जहां तक पूछताछ की बात है तो नेचुरली ये प्रेशर में भी है, कभी कभी ये इसने तबीयत खराब होने का भी बात बोलता है। हालांकि कल इसका चेकअप कराया गया तो डॉक्टर ने सारे इसके जो वाइटल स्टैटिस्टिक्स है वो नॉर्मल बताए, पर इसने कहा मेरी तबीयत खराब है। इसी प्रकार कभी ये कुछ धार्मिक बातें जो है वो बुदबुदाने लगता है, परंतु ये पूछताछ में नॉर्मल है, ये किसी के साथ भी कोई प्रेशर में आता है इस तरह से होता है।
बकौल श्री गंगानगर एसपी बीती 16 और 17 जुलाई की दरमियानी रात को रिजवान बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के जवानों के हत्थे चढ़ा, जिस वक्त वो अंतर्राष्ट्रीय सीमा लांघने की कोशिश में था। अब तक मिली जानकारी के मुताबिक ये पाकिस्तान के मंडी बहाउद्दीन से चला था और राजस्थान बॉर्डर पर हिंदूमल कोर्ट के बॉर्डर के पास पकड़ लिया गया।
ये अकेला ही था, इसके किसी और साथी का बॉर्डर के उस पार या इस पार अभी होने की कोई पुष्टि नहीं हुई है। दूसरा, ये बॉर्डर क्रॉस नहीं कर पाया था, ये फेंस के उस तरफ ही था जब बीएसएफ ने इसे देखा, चैलेंज किया और इसे एप्रीहेंड किया। और अभी तक इसके कोई लोकल कनेक्शंस इंडिया में या कोई इसके पीछे वहां पर कोई इसको मोटिवेट कर रहा हो ऐसा नहीं लगता। ये कोई बहुत ज्यादा प्रिपेयर्ड नहीं था, सिर्फ एक चाकू के अलावा इसके पास कुछ और नहीं था, ज्यादा इसके पास करेंसी भी नहीं थी। ये बस एक रिलीजियसली बहुत ज्यादा मोटिवेटेड है, सेल्फ मोटिवेटेड है ऐसा लग रहा है।
पता यही चला है कि वो मंडी बहाउद्दीन के कुटियाल शेख इलाके का रहने वाला है। 24 साल के रिजवान ने अपनी पहचान के तौर पर पिता का नाम मोहम्मद अशरफ बताया है। पुलिस की पूछताछ में रिजवान ने यह कबूल किया है कि वो अपने गांव में ही रहकर बिजली का काम करता है और उसने 8वीं तक की पढ़ाई की है।
पिछले कुछ दिनों से पाकिस्तान लगातार श्रीगंगानगर बॉर्डर के जरिए मादक पदार्थ भेजता रहा है। ऐसे में रिजवान के मामले में भी सुरक्षा एजेंसियां यह पता लगाने में लगी हुई है कि रिजवान Nupur Sharma को मारने तो आया था, मगर किसके सहारे आया था, कौन इसके संपर्क में था, क्योंकि रिजवान के पास न मोबाइल था और न ही कोई करेंसी थी। ऐसे में सुरक्षा एजेंसियां अब रिजवान के भारत संपर्क के बारे में पता लगाने में लगी हुई है।
खुलासा यही सामने आया है कि Nupur Sharma का कत्ल करने के लिए पाकिस्तान के मौलवियों ने इसका ब्रेन वॉश करके यहां भेजा है। जयपुर से शरद कुमार के साथ aaj tak ब्यूरो।